हेलो दोस्तों, मैं दीपक नागर, अधिशासी अधिकारी, आप सभी का यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सब लोग स्वस्थ हो, तंदुरुस्त होंगे और अपनी पढ़ाई अच्छे से कर रहे होंगे। तो बच्चों, हम इस यूट्यूब चैनल पर क्या डिस्कस करते हैं, तो हम करते हैं इकोनॉमी के करंट अफेयर्स के बारे में। डे पर डे की जो इकोनॉमी की न्यूज चर्चाओं में रहती है, पेपर, न्यूज़पेपर में आती है, टीवी में आती है, उन सब के बारे में और उनमें से भी उसके बारे में जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ के हिसाब से इंपॉर्टेंट है उसके बारे में हम यहाँ डिस्कस करते हैं। तो बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है, गवर्नमेंट ने क्या किया है, गवर्नमेंट ने एक sovereign, sovereign green bond framework जारी किया है। अभी कल की न्यूज़ है ये। कल भारत सरकार, भारत सरकार से भी हमें पर्टिकुलर बताऊं तो वित्त मंत्रालय ने, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने एक सोवरिन गोल्ड ग्रीन बॉन्ड को फ्रेमवर्क जारी किया है। तो यहाँ पर बच्चों, ग्रीन बॉन्ड क्या होता है, ये फ्रेमवर्क क्या है और क्यों लाया गया है, इस सबके बारे में मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में बताऊंगा। तो चलो शुरू करते हैं ये टॉपिक आज का। तो सबसे पहले तो बच्चों देखो, ये न्यूज़ चर्चा में क्यों थी, तो सबसे पहले जो budget 2022-23 था ना, budget 2022-23 जब फरवरी में निर्मला सीतारमन जी ने जारी किया था बजट, तो उसमें यह था कि सरकार क्या करेगी कि गवर्नमेंट sovereign green bond लेके आएगी। मैं इसको शॉर्ट में एस जी बी भी कहूँगा आगे से, तो आप ध्यान रखिए, sovereign green bond लेके आएगी। ये बजट में गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था। अब इसका जो बजट के अनुपालना में गवर्नमेंट ने हमें लेटेस्ट में फ्रेमवर्क जारी किया है। तो सबसे पहले तो हमें जानेंगे कि बॉन्ड क्या होता है, फिर हम जानेंगे ग्रीन बॉन्ड क्या होता है, फिर तीसरी चीज जानेंगे कि sovereign green bond क्या होता है और क्यों इसको लेके आया। तो चलो चलते हैं बच्चों। देखो बच्चों, इंडिया क्या है, इंडिया कोई डेवलप कंट्री नहीं है जैसे कि यूरोप, यूरोपियन कंट्रीज है, जैसे कि जर्मनी है, इंग्लैंड है या अमेरिका है। इंडिया क्या एक डेवलपिंग कंट्री है और डेवलपिंग कंट्री में क्या होता है बच्चों, जो पैसे की कमी हमेशा रहती है सरकार के पास में। बहुत अमीर देश नहीं, इंडिया क्या गरीब देश है, हम ये, हम इस बात को तो हम सब जानते हैं। तो यहाँ पर पैसे की कमी रहती है, इसलिए जब गवर्नमेंट बजट जारी करती है तो आप लोगों को पता होगा बजट के दो हेड होते हैं। एक तो इनकम का होता है, जितने भी गवर्नमेंट की इनकम होती है वो इसमें लिखते हैं। एक होता है एक्सपेंडिचर।
तो विकासशील देशों में अधिकांश क्या होता है, एक्सपेंडिचर हमेशा इनकम से ज़्यादा होता है, गवर्नमेंट की आय हमेशा कम होती है लेकिन खर्चा ज़्यादा होता है। तो अगर आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया तो क्या होगा, कर्जे में जाएगा, डेफिसिट में होगा। कई प्रकार के डेफिसिट हम पढ़ते हैं, जब फिस्कल पॉलिसी मैंने भी पढ़ाई है कई बार, तो उस फिस्कल पॉलिसी में हम कई प्रकार के डेफिसिट पढ़ते हैं, budget deficit, primary deficit, revenue deficit और फिस्कल डेफिसिट। तो जो मुख्यतः क्या होता है उसको कहते हैं फिस्कल डेफिसिट, जो गवर्नमेंट का पूरा कर्जा बताता है। तो गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट को बजट से जितना इनकम होती है और जितना एक्सपेंडिचर होती है, इन दोनों के अंतर को पाटने के लिए क्या करती है गवर्नमेंट, बोरो करती है बच्चों। फिस्कल डेफिसिट के लिए क्या करेगी गवर्नमेंट, बोरोइंग करती है अपने खर्चे को पूरा करने के लिए। तो ये बोरोइंग कैसे करेगी, क्या हवा में करेगी? नहीं, इसके लिए कुछ इंस्ट्रूमेंट जारी करनी पड़ती है। तो उसको क्या कहेंगे, जी से कहते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटी कहते हैं बच्चों। इसको मैं अभी आपको आगे मैं थोड़ा और डिटेल में बताऊंगा। देखो क्या होता है बच्चों, दो तरह के इंस्ट्रूमेंट होते हैं बेसिकली पैसे इकट्ठे करने के लिए। सपोज करो मेरे पास अभी एक लाख रुपये है और मुझे कोचिंग खोल के मैं चाहता हूँ कि मैं रातों रात करोड़पति बन जाऊँ, और मुझे कोचिंग खोलने के लिए कितने चाहिए, दस लाख रुपए चाहिए। तो दस लाख रुपए, अब मैं बाकी के नौ लाख रुपए कहाँ से लाऊँ? तो इसके बच्चों दो तरह के होते हैं, दो तरीके के मार्केट होते हैं, दो तरीके से ये पैसा इकट्ठा कर सकते हैं। या तो मैं क्या करूं, बोरो कर लूं, बोरो कर लूं या मैं डेट ले लूं, बोरो कर लूं या डेट ले लूं। नौ लाख रुपए मैंने किसी से उधार ले लिया, या मैं ये करूं कि लोन मैं शेयर जारी कर दूं, equity, equity market, share market सुनाऊंगा ना आपने। मैं क्या करूं, नौ लोगों को पार्टनर बना लूं और उनको एक एक लाख रुपए उनसे ले लूं कि भाई आ जाओ मेरी कंपनी में, मैं कोचिंग खोल रहा हूं, आप लोग एक एक लाख रुपए लेके मेरी कंपनी में पार्टनर बन जाओ। तो ये आदमी क्या होंगे, नौ आदमी मेरी कंपनी के पार्टनर बन जाएंगे, दस दस परसेंट का प्रत्येक आदमी बन जाएगा। टोटल पूंजी दस लाख थे, नौ लाख ही दे रहे हैं मुझे, तो ये लोग दस लाख रुपए, एक लाख रुपए देके इसका पार्टनरशिप बन जाएगी। तो दो तरह की होता है बच्चों। अब पार्टनर बनेगा तो आप जानते हो पार्टनरशिप में क्या होता है, लाभ भी हो सकता है, हानि भी हो सकती है, लॉस भी होता है, प्रॉफिट भी होता है। अगर मेरी कोचिंग प्रॉफिट में चली तो इनको प्रॉफिट में हिस्सा मिलेगा, अगर लॉस हुआ तो कुछ नहीं मिलेगा। और बोरो में क्या होता है, बोरो में क्या करता है, हम इंटरेस्ट पर बोरो करते हैं। आपकी फर्म को, आपकी कंपनी को कुछ भी हो, इनको तो इंटरेस्ट मिलना ही मिलना है। इंटरेस्ट मिलेगा पर ईयर, और जितने भी साल, चार साल पांच साल के लिए उधार लिया उसके बाद इनको मूल राशि वापस हमको करनी पड़ेगी। तो ये दो तरह से कोई भी कंपनी या कोई भी संस्था पैसे इकट्ठा करती है। एक तो होता है बोरो, बोरोइंग के माध्यम से, जिसको कहते हैं डेट मार्केट बच्चों।
एक होता है इक्विटी मार्केट। इक्विटी मार्केट में क्या करते हैं, शेयर जारी करते हैं। आपने सुना होगा ना शेयर, तो शेयर क्या होता है, मालिकाना होता है। आपके पास जितने शेयर हैं उतने परसेंटेज के आप उस कंपनी में मालिक हो। रिलायंस में मान लो आपने रिलायंस का एक शेयर खरीद लिया, तो हो सकता है कि आप रिलायंस के zero point zero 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 one percent के मालिक हो। पर शेयर हमेशा क्या होता है, ओनरशिप का प्रतीक होता है, जो प्रॉफिट और लॉस दोनों में पार्टनर होता है। और जो बोरो करते हैं वो क्या करते हैं, उसको उनको उनका इंटरेस्ट मूल राशि से तो वापस मिलना ही रहता है। ये बच्चों दोनों प्रकार के मार्केट में अंतर होता है। तो हम चलेंगे अब जो ये डेट मार्केट होता है ना बच्चों, इसको क्या करते हैं, डेट मार्केट में गवर्नमेंट पैसा ले सकती है और प्राइवेट फर्म भी पैसा ले सकती है। जब प्राइवेट फर्म पैसा लेती है तो उसको डिबेंचर कहते हैं। मतलब वो एक कागज का टुकड़ा जारी करेगी डिबेंचर नाम से कि लो मेरी कंपनी के डिबेंचर मैंने जारी किया सौ सौ रुपये के, मान लो सपोज करो उसने एक लाख जारी कर दिया, तो एक लाख को सौ सौ गुना करके एक करोड़ रुपए के उसने वो पैसा मिलना है, तो सौ सौ रुपये के उसने एक लाख डिबेंचर जारी कर दिए। अब जिसको जितनी क्षमता है वो उसके साथ खरीद लेगा, और पहले से रेट ऑफ इंटरेस्ट फिक्स रहेगी, भाई ये पाँच साल के लिए मैं आठ परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट दूंगा, आप खरीद लो, और उनको उनका ब्याज मिलेगा, एंड में मूल राशि मिलेगी। ऐसे गवर्नमेंट भी बोरो करती है, कि किस लिए करती है, मैंने अभी बताया था ना, फिस्कल डेफिसिट होता है हर साल, गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर हमेशा इनकम से ज़्यादा होता है, तो उस गड्ढे को भरपाई करने के लिए क्या करती है गवर्नमेंट, बोरोइंग करती है बच्चों। गवर्नमेंट बच करती है जीसेक से, जिसको क्या कहते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज कहते हैं बच्चों। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज एक कागज का टुकड़ा होता है जिसको गवर्नमेंट जारी करती है आरबीआई को, आरबीआई को, आरबीआई उसको भी मार्केट में बेच के गवर्नमेंट को पैसा देता है। इसलिए आरबीआई को क्या कहते हैं, आरबीआई का एक फंक्शन आपने सुना होगा कि बैंकर टू गवर्नमेंट, मतलब गवर्नमेंट का बैंकर है वो। क्यों है कि गवर्नमेंट के बिहाफ पे वो उसकी गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीदता बेचता है, तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी जारी करती है। इसी को कई जगह बॉन्ड भी कहते हैं बच्चों। ये डिबेंचर बॉन्ड एक जैसी बातें हैं, कोई इनमें अंतर नहीं है, दोनों बॉन्ड भी वही है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी भी वही है, डिबेंचर भी वही है, बस थोड़ा टेक्निकल नाम अंतर है। तो बॉन्ड समझ गया बॉन्ड क्या हुआ? बॉन्ड एक इंस्ट्रूमेंट होता है। कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है? जो फिक्स्ड इनकम होता है। फिक्स इनकम मैं क्यों कह रहा हूं बच्चों कि जैसे कि शेयर में तो क्या होता है, लाभ घटता बढ़ता रहता है, लेकिन बॉन्ड में क्या होता है, जो इंटरेस्ट फिक्स होता है वह एट परसेंट, तो एट परसेंट ही इंटरेस्ट उसको मिलना है। इसलिए बॉन्ड क्या होता है या गवर्नमेंट सिक्योरिटी एक फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट होता है बच्चों। फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट फिक्स होता है या इनकम इंटरेस्ट का फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट होता है जो कोई कंपनी या कोई संस्था या सरकार भी जारी कर सकती है। किसके लिए करती है जारी? तो उधारी के लिए, उधारी लेने के लिए करती है बच्चों। अब मैं आज अपने टॉपिक पर आऊंगा। अभी गवर्नमेंट ने जो हमारा टॉपिक क्या था वो था sovereign Gold bond, gold bond नहीं, ग्रीन बॉन्ड। तो बच्चों इसी में इसका नाम छिपा हुआ है। सोवरिन का मतलब, सोवरिन हमेशा गवर्नमेंट को कहते हैं, सरकार को कहते हैं। गवर्नमेंट ही सोवरिन होती है कोई भी लोकतंत्र में या दूस या अन्य सरकार शासन प्रणालियों में गवर्नमेंट को सोवरिन माना जाता है। पुराने जमाने में राजा को संप्रभु माना जाता था, जो मालिक है देश का उसको सोवरिन माना जाता है। तो गवर्नमेंट, सोवरिन का मतलब गवर्नमेंट से, बॉन्ड का मतलब समझिए गए, बॉन्ड जो बोरोइंग इंस्ट्रूमेंट है, उधार लेना हो। और ग्रीन मतलब जो ये बॉन्ड से पैसा आएगा ना उसको ग्रीन प्रोजेक्ट में लगाया जाएगा। अब इस शब्द का क्या मतलब समझिए, तो इस शब्द का ये मतलब हुआ बच्चों कि सोवरिन जो सरकार, सरकार है उधार लेगी, क्यों लेती है हमको पता है, फिस्कल डेफिसिट होता है इसलिए गवर्नमेंट उधार लेती है। पर ये पैसा जो उधार लिया है उसको क्या करेगी बच्चों, केवल ग्रीन प्रोजेक्ट में लगाएगी, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन के लिए। एनवायरमेंट को बचाना है बच्चों, आज की डेट में आप जानते हो क्लाइमेट चेंज बहुत बड़ा इश्यू है। अभी कॉप ट्वेंटी सेवन चल रहा है इजिप्ट में, तो पर्यावरण को बचाना है तो पर्यावरण को बचाने के लिए क्या करना पड़ेगा, एनवायरमेंटल जो प्रोटेक्शन के प्रोजेक्ट लगाने पड़ेंगे। तो ग्रीन प्रोजेक्ट में क्या क्या शामिल हो सकता है बच्चों? ग्रीन प्रोजेक्ट में बेसिकली एक तो रिन्यूएबल एनर्जी होती है भाई, जो आज की डेट में हमारे अधिकांश जो एनर्जी कहाँ से पैदा हो रही है, वो जो वो थर्मल पावर प्लांट से होती है। थर्मल पावर प्लांट में किस चीज़ का इस्तेमाल होता है, कोयले का होता है। कोयले से क्या होता है, जब कोयला जलता है प्लांट में तो उससे पॉल्यूशन, कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है और पॉल्यूशन होता है, और जिससे ग्रीन वार्मिंग को बढ़ावा मिलता है। तो गवर्नमेंट क्या चाह रही है कि हम थर्मल पावर प्लांट पर अपनी निर्भरता कम करें, थर्मल पावर प्लांट पर अपनी निर्भरता कम करें और क्या करें, रिन्यूएबल एनर्जी को बढ़ावा दें। इसमें क्या हो गया, solar energy, solar energy, wind energy, पवन ऊर्जा, इनका हम ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा दें। तो गवर्नमेंट इसमें क्या करेगी कि इस प्रोजेक्ट के माध्यम से या जो ये ग्रीन बॉन्ड के माध्यम से जो गवर्नमेंट के पास पैसा आएगा उसको एक रिन्यूएबल एनर्जी में लगाएगी, ताकि एनवायरमेंटल जो डिग्रेडेशन कम से कम हो। इसके अलावा क्या कर सकती है, इसके अलावा एनवायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए काम कर सकती है, ऐसे प्रोजेक्ट में निवेश करेगी जिनसे क्या हो, एनवायरमेंट का प्रोटेक्शन हो। कैसे हो, जैसे नदियों में गंदा पानी जा रहा है, पॉल्यूशन हो रहा है, तो उसके लिए काम कर सकती है। ट्रीटमेंट, जो सीवर ट्रीटमेंट प्लांट है उसका इस्तेमाल कर सकती है। और कोई अदर प्रोजेक्ट, सपोज करो कोई ग्रीनरी का प्रोजेक्ट है जहाँ पर कोई ग्रीनरी का इस्तेमाल करना है, बायोडाइवर्सिटी बचाना है, तो ऐसे प्रोजेक्ट में गवर्नमेंट निवेश करेगी। तो बच्चों अब मैं इसको समराइज कर देता हूँ। जो सोवरिन गोल्ड बॉन्ड है, sovereign green bond है, इसका उद्देश्य क्या है, गवर्नमेंट बोरो करेगी अपना फिस्कल डेफिसिट के लिए, और इसको कहाँ इन्वेस्ट करेगी, इसको इन्वॉल्व करेगी ग्रीन प्रोजेक्ट में, ऐसे प्रोजेक्ट जिनसे पर्यावरण को हानि न हो, पर्यावरण की बचत हो ज़्यादा से ज़्यादा। और इसकी घोषणा गवर्नमेंट ने करी थी पहली बार 2022-23 के बजट में। और कल क्या किया गवर्नमेंट ने, इसके लिए एक फ्रेमवर्क जारी कर दिया बच्चों। फ्रेमवर्क का सीधा सा मतलब है गवर्नमेंट कितना, कितने अमाउंट का ग्रीन बॉन्ड का प्रोजेक्ट लेके आएगी, किसे उसको सेल करेगी और क्या उसका प्रोसेस रहेगा, इस सब के बारे में इस फ्रेमवर्क में डिटेल से बताया गया। तो बच्चों मैं आज की क्लास यहीं खत्म करता हूँ। Thank you, जय हिंद।